नमस्कार दोस्तों, आज NewsClick में हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं एक ऐसे शख्स से जिन्होंने लंबा राजनीतिक कैरियर देखा है, पूरी की पूरी राजनीति को बदलते देखा है। व्यारा में, व्यारा विधानसभा में जो इस समय लंबे समय से चर्चा में बनी हुई है, यहीं से वह चुनकर देश की संसद में पहुंचे। गांव से राजनीति शुरू की और संसद तक पहुंचे हैं। 71 से 77 तक वह सांसद रहे। आपका बहुत बहुत स्वागत है NewsClick में, अ, अमरसिंह जेडा भाई चौधरी जी।
चौधरी।
और इस समय उनकी उम्र है 82 साल। मैं उनसे जो चीज़ें जानना चाहती हूँ, जो राजनीति जिस तरह से गुजरात की राजनीति है, आज की तारीख में गुजरात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा तकरीबन पर्यायवाची बन चुके हैं। सारे लोग यहाँ कहते हैं कि मोदी हैं तो मुमकिन है और मोदी के बिना गुजरात की राजनीति नहीं चल सकती। लेकिन आपने जब राजनीति शुरू की तब राजनीति दूसरी थी।
दूसरी थी।
सबसे पहला सवाल ये आपसे, ऐसा क्या हो गया गुजरात की राजनीति में कि गुजरात की राजनीति यानी मोदी बन गए, मोदी यानी गुजरात की राजनीति बन गए, गुजरात गौरव यानी मोदी का गौरव हो गया, ये कैसे इक्वेशन सेट हो गया?
This is the beauty of democracy, people are supreme. तो कभी कभी ऐसा डेमोक्रेसी में होता है, कभी ये आता है, कभी वो आता है। ये तो हमारा दुर्भाग्य है, ये हम पच्चीस साल तक मोदी ही रहे, नाइन्टी फोर से यहाँ है।
हाँ, 94 से यहाँ पे मोदी जी, 27 साल हो गए।
लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर कुछ तरक्की करना है तो विद इन फाइव ईयर्स, पाँच पाँच साल का लोगों को उनको चांस देना चाहिए, तो ठीक काम चल रहा था।
हम्म जी।
अभी तो क्या हो गया, ये सत्ताईस साल से है मोदी, तो इसलिए वो समझ रहे हैं कि I am something, ego भी आ गया है उन लोगों में।
हम्म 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 हम्म
और हमारे हम I am from scheduled tribe, मैं आदिवासी हूँ, आदिवासी एरिया में काम करता हूँ। आदिवासियों के लिए तो मोदी और भाजपा बहुत खतरनाक चीज़ है। हमारी ज़मीन जा रही है, हमारा जंगल जा रहा है, हमारा पानी जा रहा है, हमारा विस्थापन हो रहा है, और कोई कोई दूसरा रास्ता नहीं है हमारे पास मरने के सिवा।
हम्म तो ये क्या सारे आदिवासियों में समझ है?
सम फिफ्टी परसेंट आदिवासी समझते हैं, लेकिन फिफ्टी परसेंट ऐसे हैं जो गुलाम है, जो दलाल है, ऐसे लोग भी हैं आदिवासियों में।
हम्म क्योंकि गुजरात के बारे में एक अजीब बात है कि आंदोलन चलता है, जैसे सरदार पटेल की जो मूर्ति बनी, वहां पे जितने बड़े पैमाने पे लोगों की जमीन ली गई, बहुत बड़ा आंदोलन भी चला, लोग बहुत परेशान थे क्योंकि उनका जीवन था, सारी जमीन आपने ले ली, सब कुछ ले लिया, लेकिन फिर राजनीतिक तौर पे वो आंदोलन दिखाई नहीं देता।
हम्म हम्म बड़ा चला जीवन था।
जब चुनाव होते हैं तो फिर भाजपा जीत जाती है, ऐसा क्यों?
इसके दो तीन कारण हो सकते हैं।
हम्म।
एक तो वो वोट खरीदते हैं पैसे, वो गरीब लोग हैं, वो तो उनको अगर दो सौ पाँच सौ रुपये मिल जाए तो वो वोट दे देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और ईवीएम का भी मुझे तो खतरा लग रहा है। ईवीएम का भी कुछ आ, खेल है जो जिसमें वो जीत सकता है, जीत जाते हैं।
खेल है, जी जाते हैं। हम्म। इस बार ऐसा क्या हुआ, जैसे मान लीजिए हम बैठे हैं व्यारा में, व्यारा से कुछ ही किलोमीटर दूर है सूरत, वहां पर सूरत में जो राजनीति है वो पूरी तरह से धर्म पर आधारित राजनीति होती है।
हम्म, हम्म,
वहां पर तमाम लोग उतरे, अभी योगी जी भी आए, अमित शाह जी भी आए, सारे लोग आए, पूरी दुनिया से लोग आए।
हम्म। पूरे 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 हिंदू, पूरी दुनिया से लोग आए हैं, मतलब हाँ लोग आए हैं,
मतलब इस विधानसभा चुनाव की खासियत ये है कि मोदी जी का पूरा मंत्रिमंडल आ गया, जितने उनके मुख्यमंत्री हैं देश भर में फैले, सब लोग आ गए चुनाव जीत।
सा, सारे देश भर से आए। तो इसका क्या कारण, आप क्या कारण समझते हैं? वो डर रहे हैं, मोदी डर रहे हैं चाहे हम कहीं फंस न जाए, क्योंकि उनको मालूम है लोग अभी महंगाई के बारे में अब सोच रहे हैं और वो जो बता रहे हैं सब हमारी आदिवासी एरिया में तो वो कहीं पर भी नहीं जीत सकेगा इस टाइम। सत्ताईस सीट है गुजरात में आदिवासियों की, सत्ताईस में से कम से कम पच्चीस सीट Congress को मिलेगी, पच्चीस इस बार, क्योंकि ये धर्मपुर है, वांसदा है, डांग है, ये व्यारा, महुआ, सोनगढ़ मतलब निजर और मांडवी, ये सीट तो एक हंड्रेड परसेंट आने वाली है Congress को।
सत्ताईस सीटें हैं इस बार जी।
यहाँ लोग BJP को वोट नहीं देंगे।
लेकिन पिछली बार ऐसा नहीं था।
पिछली बार भी ऐसा था, लेकिन अभी मालूम हुआ लोगों को, अभी थोड़ा ज़्यादा मालूम हुआ। हमने हमने आंदोलन किया, हमने लोगों को समझाया ये हमारी ज़मीन जा रही है, विस्थापन हो रहे हैं लोग, उनको क्या मिल रहा है, ये पानी जा रहा है कच्छ में, कच्छ में पानी जा रहा है, हम अब ये लोकल पब्लिक को क्या फ़ायदा, हम हमको तो विस्थापित होना है। हम टोकरी सर पे रख के घूम रहे हैं, मारे मारे फिर रहे हैं रोजी रोटी के लिए, कुछ मिल नहीं रहा है।
हम्म।
तो ये तो एक मुद्दा बहुत बड़ा है।
तो ये एक मुद्दा है।
पानी हमको मिल नहीं रहा है, हमारा पानी छीन कर उनको दे रहे हैं, हमारी ज़मीन हमारी गई इसमें, पानी उधर जा रहा है, हमारा जंगल जा रहा है। फॉर द एग्जाम्पल डांग है हमारा, इकतीस अबज रुपये की इनकम हुई है अब तक, इकतीस अबज, समझते हो ना, इकतीस अबज,
हम्म। नहीं।
करोड़ ऑफ रुपीस, करोड़ ऑफ रुपीस का ये इसमें इनकम हुई है, लेकिन डांग के लिए कुछ नहीं हुआ है।
अच्छा।
तो अगर हमने ये जंगल बचाया था, हमारी वजह से ये जंगल बचा है, तो लोगों को तो मिलना चाहिए कुछ ना कुछ।
हम्म।
इनकी पूरी पूरी इनकम गवर्नमेंट ले रही है, और बता रही है कि हम आपके लिए रास्ता कर रहे हैं, आपके लिए रास्ता किसके लिए कर रहे हैं? जो जो धनवान लोग हैं, जो बड़े लोग हैं, उनको घूमने फिरने मौज मजा के लिए रास्ता बन रहा है, हमारे लिए कुछ नहीं है। और इसके लिए वो केवड़िया बना रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
इन उन लोगों के उन लोगों के घूमने के लिए, फिरने के लिए, मौज मजा करने के लिए। तो वो उनके मौज मजा एक और है और दूसरी ओर हम परेशान है।
हम्म। लेकिन ये मुद्दा उभर कर सामने नहीं आता और यहाँ पे तो आदिवासी आंदोलन कई चले, जैसे तापी में चला, बाकी जो पूरा इलाका है यहाँ पे कई आंदोलन चले,
हम्म। हम्म इस इस टाइम उसका रिजल्ट मिल जाएगा, इस टाइम रिजल्ट मिल जाएगा।
इस टाइम रिजल्ट मिलेगा। लेकिन इसी समय हमें दिखाई दे रहा है कि इस ट्राइबल एरिया में आम आदमी पार्टी भी आई है,
ये क्रांति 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 हाँ है, लेकिन उनको नहीं मिलेगा इतना। वो दो दो परसेंट वोट बिगाड़ेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं,
ज्यादा नहीं मिलेगा।
ज़्यादा नहीं मिलेगा उसको।
हम्म।
और ये क्रांति तो दिन में होती नहीं है, रातों रात होती नहीं है, इसके लिए तो बरसों लगते हैं तब होता है।
हम्म।
तो ये धीरे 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 लोग समझ रहे हैं कि ये हमारे लिए बहुत बुरी बात है।
हम्म। यहाँ हिंदुत्व का कार्ड क्यों नहीं चला? क्यों मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि बगल में जो डांग है, डांग से ही सारा वनवासी आश्रम वाला शुरू हुआ, सबरी का पूरा का पूरा हिसाब शुरू हुआ और घर वापसी की बात सारी हुई।
हम्म। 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 हाँ पूरा पूरा बड़ा हम्म। हम्म।
तो क्या वजह रही कि इस इलाके में आदिवासी इतना ज्यादा उनके साथ नहीं गए, बाकी इलाकों में गए हैं?
नहीं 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 जाएंगे। ये तो प्रकृति के पूजक हैं आदिवासी, प्रकृति के पूजक हैं। ये धरती हमारी माँ है, ये पहाड़ हमारा बाप है, तो हम तो उसको भगवान मानते हैं।
हम्म। लेकिन यहाँ तो बजरंग दल ने बहुत काम किया है, घर घर हनुमान बनाए, मंदिर बनाए।
वो बजरंग दल ने कुछ नहीं काम किया है, उन्होंने मंदिर मंदिर बनाने से हमारा पेट थोड़ा भरता है। मंदिर बनाने से अगर पेट बढ़ता है तो हम पूरी दुनिया में मंदिर बना देते हैं, चलो ठीक है, इससे पेट बढ़ता है तो हम हर घर घर मंदिर बना देते हैं, क्या फायदा होगा? ये तो लोगों को उल्लू बनाने का बात है, ये लोगों को गुमराह करने के लिए ये सब हो रहा है।
हम्म। हम्म। लेकिन एक आखिरी चीज जो मैं आपसे जानना चाहूंगी, आपने बहुत से नेताओं को देखा, आप इकहत्तर से सतहत्तर तक पार्लियामेंट में पार्लियामेंट में भी रहे, उस समय भी एक बहुत पावरफुल प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी।
हम्म। पार्ला पार्ला पार्लियामेंट में था।
तब से लेकर अभी तक ऐसा क्या परिवर्तन आया कि लोग अब नेता मतलब इसी तरह का नेता होना चाहिए, मोदी जैसा नेता होना चाहिए जो बहुत शक्तिशाली अपने को बताए, यही बन गया है, लोगों से कटा हुआ हो, ऐसा क्यों हुआ?
नहीं, लोगों से क्या, हमारी भी तकलीफ है Congress की। Congress में भी अब ऐसा हुआ कि लोग इतने मजबूत थे, वो अभी नहीं है। For the example Pandit Jawaharlal Nehru ने जो काम किया, इसी वजह से आज हिंदुस्तान है।
पंडित जवाहरलाल की वजह। और मोदी क्या कर रहा है, अपना नाम आगे कर रहा है, मोदी पंडित जवाहरलाल को वो ख़त्म कर रहा है।
खत्म कर रहे हैं। हम्म।
और अब फिर इंदिरा गांधी आई, तो इंदिरा गांधी ने भी बड़ा अच्छा काम किया लोगों के लिए।
हम्म।
फॉर द एग्जाम्पल, मोदी जाएंगे, जरूर जाएंगे, मोदी जाएंगे।
आपको लगता है कि मोदी जाएंगे?
अगर इस चुनाव में गुजरात में, मैं तो समझ रहा हूँ कि गुजरात में BJP खत्म हो जाएगी, Congress आएगी, और 24 में, 24 में जब चुनाव आएगा तो ये जाएगा तो उसका असर नेचुरली पूरे देश में पड़ेगा, पूरे देश में, तो उस मोदी को जाना ही होगा।
जी। ये आपको विश्वास है?
हाँ हाँ, विश्वास है मुझे, मोदी जाएगा।
ये आपको विश्वास है मोदी जाएंगे? चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you very much.